प्रेंड्स आज के वीडियो में केवल दो स्ट्रेक्चर्स पर बात होगी वो दो स्ट्रेक्चर क्या है अभी हम शुरू कर रहे हैं ध्यान से आप देखें बहुत कम समय का वीडियो है और बहुत कम समय लेकर आपको मैं ये दोनों स्ट्रेक्चर समझाना चाहूंगा पहला है वह मुस्कुराती रहती है She keeps on smiling Keep on माने होता है जारी रखना दूसरा है वह मुस्कुराती रही यह past tense है इसका translation होगा She kept on smiling Keep का V2V3 past tense है Kept यह तो एक बनावट हो गए structure की अब दूसरे तरह की बनावट है नमबर 3 में वह मुस्कुराती ही रहती है इसमें ही लग गया है तो इसे कैसे बनाएंगे देखिए She does nothing but smile नमबर 4 है वह मुस्कुराती ही रही She did nothing but smile Last number 5 और 6 है इसमें थोड़ा सा आपको अपना दिमाग लगाना है खाली जगा छोड़ दी गई है आप भी कुछ करें इससे पता चलेगा कि आपने sentence की structure की बनावट को सीखा के नहीं सीखा तो नमबर 5 है तुम खेलते रहते हो तो you dash on playing यहाँ खाली जगा है यहाँ पर क्या भरा जाएगा तो पता है आपको कीप भरा जाएगा नमबर 6 है तुम खेलते ही रहते हो तो यहाँ पर खाली जगा है you do nothing dash play तो dash में क्या भरा जाएगा आप बता या मैं बताऊं but you do nothing but play छोटा सा दो अरहाई मिनिट का वीडियो है आप देखिए अगर समझ में नहीं आए तो दो बार देख लें आपका फायदा ही होगा यहीं पर हम वीडियो को समाब्द करते हैं दन्यवाद थेंक यू